Hi everyone, welcome to back my new videos. तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप भी अपने आधार कार्ड से, यानी कि आप अपने अगर आधार कार्ड से कोई भी mobile number link करना चाहते हैं, जो भी मोबाइल नंबर अगर आप लिंक करना चाहते हैं तो वो कैसे लिंक कर सकते हैं, तो इस वीडियो में आपको प्रॉपर तरीके से गाइड करूंगा और आपको अच्छे से बताऊंगा कि आप कैसे mobile number link कर सकते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए सबसे पहले हम आते हैं आधार की वेबसाइट पर। दोस्तों आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के क्रोम, गूगल या फिर जो भी ब्राउज़र है उसे आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद में यहाँ पर आपको क्या डालना है, U U I D A I. अब यहाँ पे ये डालने के बाद में जब सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद में आपके सामने एक इंटरफेस ओपन हो जाएगा जिसका मतलब यू डी आई यानी कि आधार कार्ड का जो वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगा। उस पर आपको क्लिक कर देना। जैसे आप उस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पे इंग्लिश का ऑप्शन आएगा, हिंदी का ऑप्शन आएगा, बहुत सारे लैंग्वेज आएंगे। तो जो भी लैंग्वेज आपको अच्छा लगे वो लैंग्वेज आप सेलेक्ट कर लेंगे। तो मुझे यहाँ पे मैं इंग्लिश में बताऊँगा बताऊँगा और आप इसे सेलेक्ट कर लें। देन उसके बाद में आपको क्या करना, आधार सर्विस में आ जाना है। आधार सर्विस में आने के बाद में यहाँ पे आपको वेरीफाई एंड आधार जो है यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, उस पर क्लिक कर देना है। तो उस पर जैसे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर वेरीफाई ईमेल और मोबाइल नंबर आधार पे, उस पर आपको क्लिक कर देना। अब उस पर जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एक आधार नंबर और मोबाइल नंबर भी है। यहाँ पर भी आपके सामने एक ऑप्शन देखने को मिल जा रहा है। तो चलिए हम यहाँ पर जैसे होता है मैं इसे ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद मैं आपको आगे का सिस्टम बताता हूँ कि जो भी है वो कैसे आप mobile number link कर सकते हैं, क्योंकि उसके पहले आपको क्या करना है, उसके पहले आपको चेक करना है कि हमारा जो आधार कार्ड है वो मतलब कौन सा mobile number link है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आधार सर्विस पे क्लिक कर देना है। जैसे आधार सर्विस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे सिस्टम आ जाएंगे, यहाँ पर देख सकते हैं। तो तो दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको आधार सर्विस में आने के बाद में आपको देख सकते हैं वेरीफाई एंड आधार नंबर, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में आपके सामने इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब इस तरह से इंटरफेस ओपन होने के बाद में यहाँ पर आपको लास्ट में आपको क्या करना है, चेक आधार वैलिडिटी पे क्लिक कर देना है। इस पर जैसे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे थोड़ा सा हमें इंतज़ार करना होगा। तो यहाँ पे हमें अपना आधार नंबर डालना होगा, जो भी हमारे पास हमारा आधार नंबर है वो हमें यहाँ पे डालना होगा। तो चलिए हम अपने आधार नंबर को डाल देते हैं और इसके बाद यहाँ पे हम कैप्चा को डाल देते हैं। तो कैप्चा हमारा जो है ए फाइव आर, चलिए हम कैप्चा को भी डाल देते हैं ए फाइव आर एक बाद B C seven, B C seven. अब इसके बाद में क्या करना है, यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड पे जैसे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में अगर आपका कैप्चा सही रहेगा, राइट रहेगा, तो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आएगा और यहाँ पर आपको चेक देखने को मिलेगा कि आपका mobile number link है या नहीं है। तो थोड़ा सा हम वेट करते हैं और वेट करने के बाद में यहाँ पे हम चेक करते हैं कि हमारा मोबाइल नंबर ये लिंक है या नहीं। बट अगर होता है, यहाँ पे हो जाएगा ना दोस्तों, तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ उसके लिए या फिर कैसे आपको, जैसे यहाँ पर ये होगा तो यहाँ पे क्लियर बता देगा, बट यहाँ पे हमने कैप्चा कुछ रॉन्ग डाल दिया था तो इसलिए ये रॉन्ग आ गया था। तो यहाँ से ये होने के बाद में ना दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले आपको आना है पोस्ट, इंडिया पोस्ट पे एक एप्लीकेशन है, इन पोस्ट इन्फो एप्लीकेशन है, उस पर आपको आना है। यहाँ पे फर्स्ट वाली सब सर्विस पे आपको क्लिक कर देना है, सर्विस रिक्वेस्ट। उस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको नीचे आपको नाम डालना है अपना, जो भी है एड्रेस वो सब पता आपको डालना है और यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको डाल देना है। यहाँ पे आपको लास्ट में ये करना है I P P B कर देना है और यहाँ पर आपको सेलेक्ट में आधार करके मोबाइल नंबर कर देना। फिर इसके बाद में यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट ओ टी पी पे क्लिक कर देना है। जैसे रिक्वेस्ट ओ टी पी पे क्लिक करते हैं तो एक ओ टी पी आपके मोबाइल पे आ जाएगा, वो ओ टी पी यहाँ पे आपको डालना। देखिए जो, जो कि ओ टी पी आ चुका है। अब ये ओ टी पी हम यहाँ पर डाल देंगे। डालने के बाद में यहाँ पर हमारे सामने अब ये ओ टी पी हो गया। अब इसे हम क्या करते हैं, कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखेंगे request submitted successful request reference number ये होता है। फिर ये नंबर आपको क्या करना है, कॉपी कर लेना और यहाँ ऊपर वाले ऑप्शन पे click to track your request पे क्लिक करके आपको चेक करना है स्टेटस। जैसे स्टेटस आप यहाँ पे वो नंबर डालेंगे, स्टेटस पे फीच करेंगे तो यहाँ पे आपका चेक हो जाएगा और यहाँ पे बता देगा कि मोगरा बादशाहपुर ऑफिस नंबर है, ये ऑफिस नेम है और स्टेटस पेंडिंग। तो इस तरह से आप अपना आधार कार्ड नंबर लिंक कर सकते हैं कोई भी मोबाइल नंबर। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो अच्छा लगा, अच्छा लगा तो शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मिलते हैं हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।